नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। झारखंड में लॉकडाउन 24 जून तक बढ़ा, शॉपिंग मॉल खुलेंगे लेकिन शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने मंगलवार को आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक की। इसमें राज्य के सभी जिलों में सभी तरह की दुकानों को शाम चार बजे तक खोलने का फैसला लिया गया। बता दें, इस दौरान विकेट लॉकडाउन को बरकरार रखा गया है। शॉपिंग मॉल और डिपार्टमेंटल स्टोर खुल सकेंगे। सभी सरकारी एवं निजी कार्यालय 50 प्रतिशत मानव संसाधन के साथ चार बजे अपराह्न तक खोल सकेंगे। वहीं शनिवार की शाम चार बजे से सोमवार के सुबह छः बजे तक सभी दुकानें बंद रहेंगी। बता दें, स्वास्थ्य सेवा से संबंधित प्रतिष्ठान और दूध के स्टोर खुले रहेंगे। अनलॉक थ्री पर बैठक में लिया गया निर्णय। सभी जिलों में सभी दुकानें चार बजे अपराह्न तक खुल सकेंगी। शॉपिंग मॉल और डिपार्टमेंटल स्टोर भी खुल सकेंगे। सभी सरकारी एवं निजी कार्यालय पचास प्रतिशत मानव संसाधन के साथ चार बजे अपराह्न तक खुल सकेंगे। वहीं शनिवार की शाम चार बजे से सोमवार के सुबह छः बजे तक सभी दुकानें बंद रहेंगी। स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित प्रतिष्ठान और दूध के स्टोर खुले रहेंगे। शेष पाबंदी पूर्व की तरह जारी रहेगी। Cinema hall, club, bar, multiplex बंद रहेंगे। स्टेडियम, स्विमिंग पूल और पार्क बंद रहेंगे। समस्त शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। आंगनबाड़ी केंद्र बंद रहेंगे, पर लाभुकों को घर पर खाद्य सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। पाँच व्यक्ति से अधिक इकट्ठा होने पर प्रतिबंध रहेगा। विवाह में अधिकतम ग्यारह व्यक्ति शामिल हो सकते हैं और अंतिम संस्कार में अधिकतम बीस व्यक्ति। धार्मिक स्थल श्रद्धालुओं के लिए बंद रहेंगे। जुलूस पर रोक जारी रहेगी। बस परिवहन पर रोक जारी रहेगी। राज्य के द्वारा कराने वाली परीक्षा स्थगित रहेगी। मेला और प्रदर्शनी पर रोक जारी रहेगी। निजी वाहन से एक जिले से दूसरे जिले जाने के लिए या दूसरे राज्य से झारखंड आने के लिए या झारखंड से दूसरे राज्य जाने के लिए ई पास आवश्यक होगा। कुछ आपदा को छोड़कर दूसरे राज्य से झारखंड आने वाले को सात दिन का होम क्वारंटीन अनिवार्य होगा। सार्वजनिक स्थान पर मास्क पहनना और सामाजिक दूरी बनाए रखना अनिवार्य है। पंद्रह दिनों तक किसी से भी नहीं मिलेंगे शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो कोरोना वायरस को मात देकर सोमवार को चेन्नई से रांची लौट आए। लगभग नौ महीने तक डॉक्टरों की निगरानी में रहने के बाद चौदह जून को वे रांची पहुंचे। वे अभी भी डॉक्टरों की निगरानी में हैं। जगरनाथ महतो के पीएस ने जानकारी दी कि वे एहतियात के तौर पर अगले पंद्रह दिनों तक वह लोगों से मुलाकात नहीं करेंगे। डॉक्टरों की सलाह के अनुसार फिलहाल वह सुरक्षा के ध्यान में रखेंगे, लेकिन पंद्रह दिनों के बाद फिर से वह अपने मंत्रालय को संभालने के लिए लोगों के बीच आ सकेंगे।
जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं का रिजल्ट पिछले साल से बेहतर रहेगा। कोरोना महामारी के कारण झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा रद्द होने के बाद अब तेजी से रिजल्ट तैयार करने की कोशिश की जा रही है। बता दें, राज्य के सीएम हेमंत सोरेन के निर्देश के बाद जल्द से जल्द रिजल्ट देने की तैयारी की जा रही है। इस बीच आंतरिक मूल्यांकन को आधार माने तो इस बार का मैट्रिक व इंटर का रिजल्ट पिछले साल की तुलना में बेहतर हो सकता है। इस साल ज़्यादा संख्या में बच्चे पास होंगे। बता दें, वर्ष 2020 की मैट्रिक परीक्षा में पचहत्तर फीसदी विद्यार्थी पास हुए थे, जबकि इंटरमीडिएट की परीक्षा साइंस में उनसठ, आर्ट्स में बयासी, वहीं कॉमर्स में सतहत्तर फीसदी विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए थे। शिक्षा मंत्री के लौटने से पारा शिक्षकों की बढ़ी उम्मीद। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आगमन से पैंसठ हजार पारा शिक्षकों में खुशी की लहर है। बता दें, एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा लातेहार के जिला अध्यक्ष अतुल कुमार, महासचिव अनूप कुमार, प्रदेश उपाध्यक्ष बेलाल अहमद ने खुशी जाहिर करते हुए उम्मीद की है कि मंत्री पैंसठ हजार पारा शिक्षकों को वेतन देने की नियमावली पास कराकर सभी परिवारों की वर्षों पुरानी मांग को पूरा कर देंगे। पलामू जिला में सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान की शुरुआत। एनआईसी के सभागार में आयोजित दिशा की बैठक में उपायुक्त शशि रंजन ने मंगलवार को बताया कि वैश्विक महामारी कोरोना की रोकथाम तथा जागरूकता के उद्देश्य से पीरामल फाउंडेशन के साथ मिलकर नीति आयोग ने देश के 112 आकांक्षी जिलाओं में सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान शुरुआत की है। इसी कड़ी में दिशा की बैठक में उपस्थित सांसद बीडी राम, उपायुक्त विधायक आलोक चौरसिया, शशि भूषण मेहता, जिला स्तरीय वरीय पदाधिकारी तथा नीति आयोग एवं पीरामल फाउंडेशन के प्रतिनिधि ने पोस्टर रिलीज कर सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान की शुरुआत की। धनबाद अंध विद्यालय को जुलाई से शुरू करने का निर्णय। वैश्विक महामारी कोविड 19 के कारण मार्च 2020 से बंद धनबाद ब्लाइंड स्कूल को 1 जुलाई 2021 से पुनः शुरू करने का निर्णय किया गया है। बता दें, यह निर्णय मंगलवार को उप विकास आयुक्त दशरथ चंद्र दास की अध्यक्षता में डीआरडीए भवन स्थित कार्यालय में आयोजित धनबाद ब्लाइंड रिलीफ सोसाइटी की बैठक में किया गया। झारखंड टीकाकरण में बिहार यूपी से आगे। कोरोना की संभावित तीसरी लहर से पहले झारखंड के लोगों को इस वायरस से सुरक्षित करना है तो राज्य में प्रतिदिन अभियान मोड में टीकाकरण करना होगा। बता दें, वर्तमान में सप्ताह में तीन दिन शुक्रवार, शनिवार और रविवार को लगभग एक लाख लोगों को टीका लगाया जा रहा है, लेकिन राज्य सरकार को लक्ष्य पूरा करने के लिए इस तरह का अभियान रोज चलाना होगा। बता दें, राज्य में चौदह जून तक तैंतालीस लाख सतासी हज़ार एक सौ अड़तीस लोगों को पहली डोज, वहीं आठ लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ अंठावन लोगों को दूसरी डोज मिल चुका है। बता दें, पड़ोसी राज्य के तुलना में बिहार और उत्तर प्रदेश से झारखंड बेहतर स्थिति में है। अन्य राज्य झारखंड से टीकाकरण में आगे हैं।
झारखंड में एक सौ चौरासी नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार नवासी है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या छब्बीस सौ छियालीस है। भारत में बासठ हज़ार एक सौ छिहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या आठ लाख साठ हज़ार तीन सौ बासठ है। झारखंड में 19 जून तक अच्छी बारिश। राजधानी रांची सहित पूरे राज्य में मंगलवार को बारिश हुई। बता दें, राज्य में 19 जून तक लगातार बारिश होगी, जबकि 20 जून के बाद मानसून कमजोर पड़ सकता है। इसकी सक्रियता में कमी आ सकती है। बता दें, इससे बारिश कुछ समय के लिए थम सकती है, लेकिन 20 से पहले पूरे राज्य में मानसून का जोर रहेगा और पानी बरसने का सिलसिला जारी रहेगा। कहीं-कहीं भारी बारिश भी होने की संभावना है। झारखंड के 18 जिलों तक पहुंचा ब्लैक फंगस, सात जिले रेड जोन में। केंद्र सरकार ने ब्लैक फंगस के मरीजों की त्वरित पहचान कर उनके उपचार के लिए चेक लिस्ट जारी की है। इसके तहत जिस किसी अस्पताल में कोविड मरीजों का उपचार किया जाता है, वहां कोविड मरीजों के साथ साथ ब्लैक फंगस के संदिग्ध मरीजों की नियमित रूप से गहन जांच का आदेश दिया गया है। बता दें, राज्य के 18 जिलों तक ब्लैक फंगस का प्रसार हो चुका है। इसमें सात जिले रांची, रामगढ़, पलामू, हजारीबाग, गिरिडीह, गढ़वा और पूर्वी सिंहभूम रेड जोन में हैं। वहीं पाँच जिले बोकारो, चतरा, धनबाद, गोड्डा और कोडरमा येलो जोन में हैं। वहीं छह जिले देवघर, दुमका, गुमला, जामताड़ा, लातेहार व साहिबगंज ग्रीन जोन में हैं। बता दें, रेड जोन में मरीजों की संख्या पाँच से अधिक, येलो जोन में तीन से पाँच, जबकि ग्रीन जोन में तीन से कम मरीज हैं। झारखंड में मार्च 2022 से अडानी पावर प्लांट से हो सकता है उत्पादन। झारखंड के गोड्डा जिले के लिए वर्ष 2022 खुशखबरी वाला साल होगा। बता दें, सब कुछ ठीक ठाक रहा तो वर्ष 2022 की पहली तिमाही यानी मार्च महीने तक अडानी पावर प्लांट का उद्घाटन हो सकता है। ऐसा संकेत अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी की ओर से दिया गया है। बता दें, इस पावर प्लांट से जहां 1660 मेगावाट बिजली का उत्पादन होगा, वहीं झारखंड को 400 मेगावाट बिजली मिलेगी। इससे राज्य को बिजली की समस्या से काफ़ी हद तक छुटकारा मिलने की संभावना है। झारखंड में ब्लैक फंगस होगी महामारी घोषित, मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ब्लैक फंगस को महामारी घोषित करने का निर्देश दिया है। बता दें, इस संबंध में मंगलवार को मुख्यमंत्री के ऑफिशियल ट्विटर पर इसकी जानकारी दी गई है। ट्वीट में कहा गया है कि मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद ब्लैक फंगस को महामारी घोषित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। उल्लेखनीय है कि झारखंड में ब्लैक फंगस के 25 मरीजों की मौत हो गई है। वर्तमान में ब्लैक फंगस के 131 मरीज हैं। रांची से मुंबई जाने वाली इंडिगो की फ्लाइट से टकराई चील। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर मंगलवार को दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट पर बड़ा हादसा होते होते बचा। बता दें, रांची से मुंबई जा रही इंडिगो की फ्लाइट टेक ऑफ करते ही एक चील से टकरा गई। विमान में एक यात्री सवार थे, सभी यात्री बाल बाल बच गए। चील से टकराने के बाद पायलट ने सूझबूझ से विमान को काबू कर लिया और रांची एयरपोर्ट पर इसकी इमरजेंसी लैंडिंग कराई। इसके बाद इंजीनियरों ने विमान की जांच की।
विमान में तकनीकी खामी आने की वजह से इसे रोक दिया गया है। मुख्यमंत्री दिल्ली के लिए रवाना, कांग्रेस नेताओं से करेंगे मुलाकात। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार को नई दिल्ली के लिए रवाना हुए। वहां वे कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करेंगे। अटकलें लगाई जा रही है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन झारखंड मंत्रिमंडल का विस्तार कर सकते हैं। मंत्रिमंडल में एक पद रिक्त है। जानकारी के मुताबिक बुधवार को नई दिल्ली में वे कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रदेश कांग्रेस प्रभारी आरपीएन सिंह समेत अन्य वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करेंगे। इस दौरान मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर चर्चा हो सकती है। झारखंड में खुले चार आदिवासी उत्पाद बिक्री केंद्र। भारत सरकार की ओर से मंगलवार को झारखंड में आदिवासियों की ओर से उत्पादित वस्तुओं को बिक्री के लिए चार केंद्र खोले गए। बता दें, ट्राइबल इंडिया के इन आउटलेट का उद्घाटन केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने दिल्ली से ऑनलाइन किया। इनमें से तीन की स्थापना रांची में और एक की स्थापना जमशेदपुर में की गई। सरकारी स्कूल के बच्चों को अंडा के बदले मिलेगा सूखा राशन। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को अब बकाया अंडा या फल के बजाय सूखा राशन मिलेगा। बता दें, कोरोना संक्रमण काल में बंद सरकारी स्कूल के बच्चों को लेकर शिक्षा विभाग ने यह निर्णय लिया है। दरअसल अक्टूबर 2020 से ही सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को अंडा नहीं मिल पा रहा है। शिक्षा विभाग का मानना है कि मौजूदा कोरोना काल में बच्चों के घर तक अंडा पहुंचा पाना मुमकिन नहीं है। रांची के रिम्स में ओपीडी सेवा शुरू। सदर अस्पताल के बाद रिम्स में भी ओपीडी सेवा शुरू हो गई है। मंगलवार को रिम्स ओपीडी के बाहर लंबी मरीजों की कतार देखने को मिली। बता दें कि कोरोना संक्रमितों की संख्या में कमी आने के बाद रिम्स प्रबंधन ने मरीजों की समस्या को देखते हुए मंगलवार से सिर्फ छह विभागों का ओपीडी शुरू करने का निर्णय लिया है। इनमें नेत्र रोग, नाक कान एवं गला, चर्म रोग, न्यूरोलॉजी, कार्डियोलॉजी एवं यूरोलॉजी विभाग में मरीजों का उपचार किया जाएगा। मध्य प्रदेश पुलिस का झारखंड में छापा। मध्य प्रदेश पुलिस ने झारखंड की राजधानी रांची सहित तीन शहरों में छापेमारी कर चार साइबर अपराधियों को धर दबोचा है। इनमें से दो की गिरफ्तारी रांची से, एक जमशेदपुर, एक देवघर से की गई। हालांकि अब तक इस मामले में कुल छह गिरफ्तारी हुई है। इनमें से चार झारखंड से और दो मध्य प्रदेश से हैं। बता दें, मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले के कोतवाली थाने के पुलिस ने एक साथ रांची, जमशेदपुर और देवघर में छापेमारी की है। रांची में पुलिस बल की तैनाती में लाइट हाउस का निर्माण शुरू। धुरवा के पंचमुखी मंदिर के पीछे मंगलवार को मंडल मैदान में लाइट हाउस प्रोजेक्ट का निर्माण शुरू कर दिया गया है। बता दें, रांची के एसडीओ उत्कर्ष गुप्ता और एसएसपी बड़ी संख्या में पुलिस बल और जवानों के साथ मैदान में डटे हुए हैं। मंगलवार की सुबह अधिकारी भारी पुलिस बल और अर्धसैनिक बल के जवानों के साथ मित्र मंडल मैदान पहुंचे। जवानों ने पूरे मैदान की घेराबंदी कर ली है। इसके बाद मैदान के बीचों बीच फुटबॉल खेलने के लिए गाड़े गए पोल हटा दिए गए। बता दें, जेसीबी लगाकर मिट्टी की खुदाई की जा रही है।
भाजपा नेताओं को खेत में धरना की जगह खेती किसानी में सहयोग की सलाह कांग्रेस। प्रदेश कांग्रेस ने भाजपा नेताओं कार्यकर्ताओं को खेत और टांड में धरना देने की जगह मानसून के दौरान किसानों को खेती किसानी में सहयोग करने की सलाह दी है। पार्टी की ओर से अभी कहा गया है कि भाजपा को यदि किसानों की समुचित चिंता है तो तीन नए कृषि कानून के खिलाफ प्रदर्शनरत किसानों के धरना प्रदर्शन में शामिल होकर केंद्रीय नेतृत्व पर दबाव बनाने का काम करे। लोहरदगा में बाघिन का आतंक। झारखंड के लोहरदगा जिले के किस्को वन क्षेत्र के सलैया व मड़ुआ पाट में बाघ ने एक बार फिर अपनी मौजूदगी का एहसास करवाया है। बता दें, यहाँ बाघ ने एक माह के अंदर ग्रामीणों को तीन बैल समेत आधे दर्जन पशुओं को अपना शिकार बनाया है। जंगलों में बाघिन की उपस्थिति की जानकारी सामने आने के बाद से ही आसपास के गांवों में दहशत का माहौल बना हुआ है। एक्सपर्ट टीम को जंगल में बाघिन की मौजूदगी के प्रमाण मिले हैं, इसकी पुष्टि भी हुई है। सिमडेगा में बैंक लूटने जा रहे पीएलएफआई के चार उग्रवादी गिरफ्तार। लोहरदगा जिले में नक्सल विरोधी अभियान के दौरान पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। बता दें, लोहरदगा जिले के कुडू थाना पुलिस ने नक्सली संगठन People's Liberation Front of India के चार उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। उनके पास से हथियार भी बरामद किया गया है। इसकी पुष्टि पुलिस अधीक्षक प्रियंका मीना ने की है। उन्होंने बताया कि हथियारों से लैस पीएलएफआई के चार नक्सली झारखंड के सिमडेगा में बैंक लूटने जा रहे थे। धन्यवाद।